तो मुकामबिका है वो भगवती प्रकट हुई थी मुकासुर का दमन करने के लिए, आतंक मचाया था उसमें, तो उसको दभोच दिया, अब मुक असुर, मुक कहते ही जो बोल नहीं पारता, तो बच्चों में भी हम देखते हैं, बुधिमान है, पर वो बोल नहीं आई है, बोल नहीं सकता, तो बहुत बुस्सा रहता है उसमें, अपनी भावनाओं को, अपनी विचार को जो प्रकट नहीं कर सकता, वो बच्चा बहुत भाइलेंट हो जाता है, है ना, तो हम भगवती से प्रार्थना यही करते हैं, मेरे में अच्छाई है, पर में व्यक्त नहीं कर पा रहा है, पता नहीं, संस्कार के कारण हो, है ना, तो ऐसी में बिल्कुल अनर्थ कारी हो रहा है मेरे हाथों से, उस मुकासुर को जो मे अधे में शायद बैठाए उसको हटा दो, ताकि मेरे में जो अच्छा ही है वो प्रकट हो, इसलिए वहाँ पर गए दर्शन किया, आज तो वहाँ कुछ कारिक्रम चल रहा था सुना, सरस्वती मंटप में, तो अंदर नहीं जा पाए, कोई बात नहीं, वहाँ पर उसी प्र अजन प्रस्तुत किया, भस उसी से वो संतुष्ट होती है, तो हम अपने जीवन में यही चाहते हैं, शिव शक्ति का सामरस्य, पर जैसे आपको बताया, शायद वहाँ पर भी बताया, मूल तो वहाँ पर एक शिवलिंग है, और शिवलिंग के बीच में एक स्वर्ण की रे शिवलिंग का यहने टू आर लेफ्ट वो जड़ा छोटा है, वो जड़ा छोटा है, विकुस दी बाइसेक्शन इस नॉट एपसलूट हाफ, शक्ति प्रधान है, वो पीठ है, और भगवती का एक विग्रह है, मुख है, ताकि भक्त जो आये, वो देखके हां भगवती के आराधना कर पाएं, और उसके नीचे दीखता तो नहीं है वैसे, उसकी प्रभावली मात्र दीखती है, वहाँ पर शिरियंत्र है, क्योंकि भगवती उग्र थी, मुकासुर का शमन करना कोई छोटी बात नहीं, और हम जाते हैं तो हमें तो उसका वातसल्य चाहिए, तो कुम्य किया है, इसलिए हम हमेशा प्राथना करते हैं, मेरे में जो अच्छाई हुआ है, उसे बढ़ाना और उस अच्छाई को मैं प्रकट कर पा, क्योंकि केवल जानने मात्र से भगवती भी संतुष्ट नहीं होती है, मैं इतना दे रही हूँ, तो उसको व्यक्त क्यों न हमेशा प्रस्तोत होता रहे, उस आनन्द का हम अनुभव करें और व्यक्त करें, यही तो सम्वित सादक का लक्षन है.